कि असलाम अलेकुम पहरे बच्चो दिस इस क्लास सेवन्त सब्जेक्ट मैद एक्जरसाइज 5.1 आज हमें क्वेस्चन नंबर 3 करना है देखें क्वेस्चन नंबर 3 क्या है identify which of the following pairs of angles are complementary and which are supplementary ये जो angles नीचे दिये गए हैं इन में से हमें बताना है कि complementary angles कोन है और supplementary angles कोन है मैंने आपको कल बता दिया है जब दो angles का sum 90 degree के बराबर होगा तो वो complementary angles कहलाते हैं जब दो angles का sum 180 degree के बराबर हो तो वो supplementary angles कहलाते हैं तो हम ये question सालो करेंगे first part is 65 degree and 115 degree हमें बताना है कि ये दो angles जो हैं ये complementary angles हैं या supplementary angles हैं तो हम किस तरह ये sallow करेंगे हम इन दो angles का sum करेंगे देखे 65 degree plus 100 15 degree इनका sum जब हम करेंगे यहां unit is place पर 5 है यहां भी 5 है 5 plus 5 is 10 1 carry tennis place पर यहां 1 है और यहां 6 है 6 plus 1 और carry का 6 plus 1 is 7 और carry का 1 जो है वो मिला के 8 बनेगा तो और ये 1 तो ये 180 degree के बराबर आ जाता है इसका मतलब है जब हमने इन दो angles का sum किया है 65 degree और 115 degree इनका sum निकलता है 180 degree मैंने आपको पहले बता जिया है जिन दो angles का sum 180 degree के बराबर आ जाएगा वो supplementary angles कहलाते हैं so these two angles are supplementary angles इसी तरह second part है 63 degree and 27 degree यह दो angles हमें बताने हैं कि यह complementary angles है या supplementary angles हम इन दो angles का add करेंगे 7 plus 3 is 10 1 carry 2 plus 6 is 9 plus 8 8 plus 1 is 9 तो इनका sum निकलता है 90 degree so they are complementary angles लियाजा यह complementary angles हैं इसी तरह third part है 112 degree एक angle है दूसरा angle है 68 इनका add करेंगे वो 180 degree के बराबर आता है तो यह भी जब दो angles का sum 180 degree के बराबर आएगा तो वो supplementary angles क्यालाते हैं इसी तरह fourth part है 45 degree and 45 degree दो angles हैं एक भी 45 है दूसरा भी 45 है तो हमें बताना है कि यह complementary angles हैं या supplementary angles हम इनका add करते हैं 45 plus 45 is equal to 90 degree तो इनका sum निकलता है 90 degree तो they are complementary angles लियाजा यह complementary angles हैं इसी तरह fifth part है 130 degree plus and दूसरा angle है 50 degree हम इनका add करेंगे 130 plus 50 is equal to 180 तो इनका sum निकलता है 180 degree लियाजा यह भी supplementary angles हैं इसी तरह दूसरा sixth part है 80 degree and 10 degree एक angle है 80 degree दूसरा है 10 degree हमें यह बताना है कि यह complementary angles हैं या supplementary angles हम इनका add करते हैं 80 plus 10 is equal to 90 degree 90 degree जब दो angles का sum 90 degree के बराबर आ जाएगा तो वो complementary angles को कहलाते हैं इसी तरह fourth question है find the angle which is equal to complement हमें बताना है वो angle जो अपने complement के बराबर हो यानि हमें ऐसे दो angles बताने हैं जिनका sum जो बराबर बराबर हो और उनका sum 90 degree के बराबर आ जाएगा तो हम किस तरह सालो करेंगे यह हम लिखेंगे let the angle be x हम वो angle x रखेंगे जिसका complement जो अपने complement के बराबर हो वो angle हमें बताना है हमने वो angle रखा है x अगर एक angle है x दूसरा भी x होगा क्यांकि वो अपने complement के बराबर होगा इसका मतलब है यानि दो angles का sum वो एक जैसे angle है उनका sum 90 degree के बराबर है तो हम लिखेंगे x plus x यहने एक angle x रखेंगे तो फिर दूसरा भी x आ जाएगा x plus x is equal to 90 x plus x is 2 x is equal to 90 degree x यहाँ पर रखेंगे is equal to 90 यह two is side में जाएगा divide हो जाएगा यहाँ टू वन जार टू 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 फोटी फाइव जाएगा जाएगा जब हम उनका एड करते हैं फोटी फाइव प्लस फोटी फाइव जाएगा इसी तरह question नंबर फाइव है find the angle which is equal to supplement यहाँ हमें बताना है वो angle जो अपने supplement के बराबर हो यहने वो angle बताना है हमें जो अपने यहने दो angles ऐसे हमें बताने हैं जो एक जैसे हूँ और वो supplement यहने उनका sum 180 डिगरी आ जाएगा तो हम क्या करेंगे उन में से हम एक एंगल लेंगे एकस let the angle be एकस तो जब हम एक एंगल एकस लेंगे दूसरा भी एकस होगा क्यांकि वो इसी के बराबर है तो x plus x is equal to 180 x plus x is 2 x is equal to 180 x यहाँ पर राखेंगे is equal to 180 divided by 2 now x 2 से 180 को काटिंगे 2 1s are 2 to 9s are 18 2 0s are 0 x is equal to 90 degree ल्यादा वो एंगल 90 degree है जिसका कंप्लिमेंट हम लेंगे तो वो यहने कंप्लिमेंटरी एंगल बन जाएंगे यहने एक एंगल एकस है एक एंगल 90 degree है तो दूसरा भी 90 लेंगे 90 plus 90 is equal to 180. शुक्रिया.